हेलो फ्रेंड्स, मैं कृष्णेंद्र, आप सभी का स्वागत है मेरे लव्स Garden यूट्यूब चैनल पर। फ्रेंड्स, आज हम बात करने वाले ये लॉन्ग mulberry plant के बारे में। और ये जो mulberry plant है, ये बेरी फैमिली का प्लांट है, यानी जो स्ट्रॉबेरी, ब्लैकबेरी, ब्लूबेरी या रसबेरी जो बेरी फैमिली का प्लांट है, ये वही फैमिली का प्लांट है जो है लॉन्ग mulberry. और फ्रेंड्स, mulberry बहुत तरह की पाए जाते हैं, यानी डिफरेंट डिफरेंट इसकी फ्रूट की साइज़ होते हैं। तो यही जो हमारा mulberry का प्लांट है, ये लॉन्ग mulberry है, यानी इसका जो फ्रूट होगा वो कम से कम चार इंच तक हाइट होगा। और और भी बहुत तरह की mulberry पाए जाते हैं जिसका फ्रूट साइज़ में थोड़ा सा छोटा होता है और उसका टेस्ट थोड़ा सा अलग होता है। लेकिन ये जो हमारा लॉन्ग mulberry है, इसकी फ्रूट की टेस्ट बहुत ही अच्छा है। और फ्रेंड्स, अगर आप ये लॉन्ग mulberry टेस्ट किया है तो प्लीज़ मेरे कमेंट बॉक्स पर लिखिएगा कि फ्रूट आपको कैसे लगता है। और फ्रेंड्स, ये जो लॉन्ग mulberry है, ये हमारे इंडिया का पौधा नहीं है, लेकिन ये बहुत सालों से हमारे इंडिया में ग्रो होते आ रही है और छत पे या Garden में बहुत अच्छी तरह से ग्रो होते हैं। और हम उसी बारे में बात करेंगे कि इस प्लांट को कैसे लगाते हैं, इसका कैसे केयर है। लेकिन उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हो और अब तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए और सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन में जाकर ऑल नोटिफिकेशन वाले ऑप्शन को प्रेस कर दीजिए ताकि अगला वीडियो आपको नोटिफिकेशन मिले। तो फ्रेंड्स, आप यहाँ पर देख सकते हो मैंने यहाँ पर एक लॉन्ग mulberry का प्लांट ले लिया है। लेकिन आपको इस प्लांट को नर्सरी से खरीदने के समय आपको ध्यान में रखना होगा कि ये प्लांट ग्राफ्टेड ज़रूर हो। आप यहाँ पर देख सकते हो, यहाँ पर ग्राफ्ट किया गया है, यानी जो mulberry का देसी वैरायटी होते हैं, जो छोटे-छोटे फ्रूट लगते हैं, वो प्लांट इसका रूट स्टॉक है। और उसके ऊपर जो हाइब्रिड वैरायटी है, जो चार इंच या पाँच इंच तक फ्रूट लगते हैं जो वैरायटी में, उसका ब्रांच इसमें ग्राफ्ट किया गया है। तो ये चीज़ आप ज़रूर ध्यान में रखिएगा कि आप जो लॉन्ग mulberry plant खरीदने जाओगे तो उसका ग्राफ्ट पोर्शन ज़रूर हो, ठीक है। क्योंकि फ्रेंड्स, हर mulberry plant की पत्ते एक ही जैसे होते हैं और ये देखने में एकदम सेम होते हैं, लेकिन अगर उस प्लांट में फ्रूट लगा हुआ है तो आप फ्रूट को पहचान के आप प्लांट खरीद सकते हो। अगर नहीं लगा हुआ है तो ग्राफ्ट पोर्शन देख के ज़रूर प्लांट खरीदिएगा। और फ्रेंड्स, और एक बात मैं आपसे शेयर करना चाहूँगा कि इसका जो देसी वैरायटी है वो तूत प्लांट का कहा जाता है हमारे इंडिया में, और ये जो वैरायटी है ये भी तूत कहा जाता है, लेकिन ये थोड़ा सा हाइब्रिड वैरायटी है। लेकिन कई बार नर्सरी वाले ने आपको धोखा दे देते हैं, वो तूत प्लांट दे देते हैं जो देसी वैरायटी में है, और वो तूत प्लांट में ज़्यादातर लोग रेशम की खेती करते हैं, वो उसका किट्स ये जो देसी वैरायटी में खेती करते हैं, और, और वो रेशम के किट्स इसके पत्ते को खाकर जिंदा रहकर वो रेशम उत्पादित करते हैं। तो ये तूत प्लांट हमारे देशों में बहुत सालों से उगाया जा रहा है, लेकिन ये जो लॉन्ग mulberry है ये भी उसका केयर सेम ही है। तो चलिए इस प्लांट को कैसे लगाते हैं और इसे कैसे केयर करते हैं ताकि इसमें से बहुत सारा फ्रूट मिले, उस बारे में बात करते हैं। तो फ्रेंड्स, बात करते हैं सबसे पहले इसकी मिट्टी की। तो यहाँ पर मैंने जो मिट्टी ले लिया है, ये मैंने कम से कम 15-20 दिन पहले मिट्टी तैयार करके रखे थे, क्योंकि कोई भी प्लांट की मिट्टी आप तैयार, पहले से तैयार करके रखेंगे तो उस मिट्टी की क्वालिटी बहुत अच्छी होती है। तो मैंने यहाँ पर जो सॉइल मिक्स तैयार किया है, इसमें है थर्टी परसेंट मिट्टी, जो चिकनी मिट्टी होते हैं वो मिट्टी, थर्टी परसेंट सैंड लिया है यानी रेत, आप कोई भी सैंड इस्तेमाल कर सकते हो, जो बिल्डिंग करने वाली सैंड आती है वो भी इस्तेमाल कर सकते हो, या जो सिल्वर सैंड आती है नदियों में मिलती है वो भी आप थर्टी परसेंट इस्तेमाल कर सकते हो। यानी थर्टी परसेंट मिट्टी, थर्टी परसेंट सैंड और थर्टी परसेंट यहाँ पर मैंने कंपोस्ट का इस्तेमाल किया है। तो आप कोई भी कंपोस्ट का इस्तेमाल कर सकते हो। मैंने यहाँ पर काउडंग का इस्तेमाल किया है और टेन परसेंट जो मैंने वुडन डस्ट होता है उसका इस्तेमाल किया है। तो आप चाहे तो उसके बदले में राइस हक्स और कोकोपीट का इस्तेमाल कर सकते हो टेन परसेंट। और इसके साथ साथ दो टेबल स्पून बोन मिल, दो टेबल स्पून हॉर्न मिल और दो टेबल स्पून नीम की खली मैंने ऐड किया है। और ये मैंने दस इंच के लिए डाला है। अगर आप इससे बड़ा पट इस्तेमाल करना चाहोगे तो तीन टेबल स्पून करके आप डाल सकती हो। और फ्रेंड्स उसके बाद आते हैं कि पॉट सिलेक्शन में। तो मैंने यहाँ पर दस इंच का पॉट ले लिया है क्योंकि ये फ्रूटिंग वाले प्लांट है और इसको जगह भी बहुत चाहिए, तो मैंने दस इंच से शुरू किया है और एक दो साल में मैं इसको बारह इंच में कर दूंगा रिपॉटिंग। तो आप पहले जब इस प्लांट को लगाएंगे तो कम से कम दस इंच पॉट में ही लगाइएगा। तो फ्रेंड्स वीडियो को स्किप मत कीजिए, लास्ट तक देखिए, क्योंकि मैं इस पूरे वीडियो में इसका केयर एंड टिप्स बताने वाला हूँ। तो चलिए इस प्लांट को लगा लेते हैं और इसका क्या केयर है वो आपसे शेयर कर लेते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हो तीन छेद है पॉट में और इस एक प्लांट को लगाने से पहले उसका ड्रेनेज सिस्टम सही हो इस बारे में आपको ध्यान देना पड़ेगा। तो सबसे पहले हम इस पॉट के ड्रेनेज सिस्टम को ठीक करेंगे। तो ये जो ठिकरी आती है, पॉट का टुकड़ा भी कह सकते हो, ये जो नीचे की तरफ बैंड है इसको ऐसा रखना है बीच वाले होल में। तो यहाँ पर हम रख रहे हैं बीच वाले होल में, और दो जो साइड में होल है ये आपको उल्टा करना है कि ये जो बैंड है ये आपको बाहर की तरफ रखना है। यानी अगर मान लीजिए यहाँ पर होल है तो इसको यहाँ ऐसा रखना पड़ेगा, ठीक है। तो हम ऐसे रख रहे हैं। उसके बाद ये जो हमारे सैंड है बिल्डिंग बनाने में जो काम आती है लाल सैंड, इससे एक इंच तक एक लेयर बनाएंगे ताकि पानी के साथ इस सॉइल को बाहर जाने से रोके, यानी एक फिल्टर की तरह, तरह काम करे और पानी के साथ साथ मिट्टी को बाहर जाने से रोकेगा। तो इससे हम एक, एक इंच तक लेयर बनाएंगे। फ्रेंड्स ये देख लीजिए, बिल्कुल ऐसा आपको करना है। उसके बाद इस मिट्टी को थोड़ा-थोड़ा भर के और इस मिट्टी को नीचे की तरफ प्रेस कर करके एयर पॉकेट को बाहर निकल के आपको भरना है।
और फ्रेंड्स, अब इस प्लांट को लगा के देख लेते कि और मिट्टी देना होगा कि नहीं। तो मैं सिर्फ बैठा के देख रहा हूँ कि और मिट्टी देना होगा कि नहीं। तो अब हम इस प्लास्टिक को हटाएंगे और इस प्लांट को लगाएंगे। और फ्रेंड्स, इसको लगाते वक्त आपको ध्यान रखना होगा कि यहाँ पर जो ग्राफ्ट पोर्शन है इसके ऊपर मिट्टी नहीं चढ़ना चाहिए। हमेशा इस ग्राफ्ट पोर्शन से दो इंच तक मिट्टी नीचे रखना है, लेकिन मैं इसका जितना तक मिट्टी है उतना ही मिट्टी डालूंगा, ठीक है। तो आप कोशिश करिए, आप यहाँ तक भी डाल सकते हो, लेकिन इसके ऊपर आप मिट्टी नहीं डालेंगे। और फ्रेंड्स, बात करते हैं इसकी फर्टिलाइज़र की। तो मैं अपने सारे फ्रूटिंग वाले प्लांट में एक ही फर्टिलाइज़र इस्तेमाल करती हूँ और वो एक ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र है, स्पेशल ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र। तो आप चाहे तो वो भी डाल सकते हो। मैं अपनी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक दे दिया है, आप चाहे देख सकते हो। और एंड स्क्रीन में भी वो वीडियो डाल दिया है, आप प्लीज़ देख लीजिएगा। और फ्रेंड्स, बात करते हैं इसके कीड़े मकोड़े और इसके बीमारी के बारे में। तो इस प्लांट में तो इस प्लांट में इसके पत्ते खाने के लिए बहुत तरह के कीड़े मकोड़े के अटैक होते हैं, क्योंकि इसके पत्ते बहुत ही सॉफ्ट होता है और जो पत्ते खाने वाले कीड़े मकोड़े होते हैं उसे इस प्लांट की पत्ती बहुत पसंद है। तो उससे बचने के लिए आप हर पंद्रह दिन में दो एम एल नीम ऑयल एक लीटर पानी में अच्छी तरह से घोलकर इसके पत्ते पे स्प्रे कर सकती हो। या अगर आप कोई केमिकल पेस्टिसाइड या इंसेक्टिसाइड का इस्तेमाल करना चाहते हो तो कोई भी पेस्टिसाइड या इंसेक्टिसाइड का इस्तेमाल कर सकते हो। सिर्फ 25 से 30 बूंदे एक लीटर पानी में अच्छी तरह से घोल के शाम के वक्त की प्लांट में यानी इसके पत्ते पे आप स्प्रे कर सकती हो। तो फ्रेंड्स, हमारा लगाना हो चुका है और यहाँ पर मैंने कम से कम डेढ़ इंच तक पॉट को मिट्टी से भरने से छोड़ दिया है, क्योंकि बाद में हमें इसमें पानी और खाद भी ऐड करना है। इसलिए अब जब भी प्लांट लगाएगा कम से कम एक से डेढ़ इंच तक पॉट को खाली छोड़ देंगे। अब बात करते हैं इसकी फंगस के बारे में। तो इस प्लांट में कोई भी फंगस नहीं लगता है, लेकिन आप चाहे तो महीने में एक बार इस प्लांट में कोई भी एक फंगिसाइड का स्प्रे कर सकती हो। फ्रेंड्स, आप बात करते हैं इस प्लांट को आप कहाँ पर रखेंगे, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो इस प्लांट को आप फुल सनलाइट में रखेंगे, वरना इसमें कोई भी फ्रूटिंग आपको नज़र में नहीं आएगा, ठीक है। इसे फुल सनलाइट देंगे तभी ये फ्रूट प्रोड्यूस करेगा, यानी इसमें फूल लगेंगे। और फ्रेंड्स, और एक बात मैं कहना भूल गया कि इसकी जो फर्टिलाइज़र आप डालेंगे वो आप केमिकल भी डाल सकती हो। तो कोई भी आप बैलेंस एन पी के हर 20-25 दिन में एक टीस्पून इसकी मिट्टी में डाल के पानी ऐड कर सकते हो। और अब मैंने जो ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र का ज़िक्र किया है, वो अगर आप डालना चाहते हो तो 30 या 40 दिन में दो टेबल स्पून इस पॉट में डाल के आप पानी ऐड कर सकते हो। और फ्रेंड्स, इस प्लांट में फ्रूट लगते हैं जनवरी महीने से लेकर नवंबर महीने तक कंटिन्यू फ्लावरिंग होते रहते हैं और इसमें फ्रूट लगते रहते हैं। तो आप इस प्लांट को ज़रूर लगाइए क्योंकि ये बहुत ही एक अच्छा फ्रूटिंग वाली प्लांट है। तो चलिए अब इस प्लांट में पानी ऐड कर देते हैं। तो आप जब भी कोई प्लांट लगाइएगा, प्लांट लगाने के बाद आप तुरंत पानी ऐड कर दीजिएगा और उतना ही पानी ऐड कर दीजिएगा ताकि इसके ड्रेनेज सिस्टम से पानी निकल आए। लेकिन मैं थोड़ा सा ही डाला हूँ क्योंकि मैं इसे छत पे ले जाऊँगा, इसलिए मैं थोड़ा सा डाला हूँ और छत पे ले जाकर मैं इसमें और भी पानी ऐड कर दूँगा। और फ्रेंड्स, बात करते हैं इसके पानी के बारे में। और ये प्लांट बहुत ही मॉइस्ट पसंद करती है और इसका मिट्टी सूख जाना ये बिल्कुल पसंद नहीं करते। अगर इसकी मिट्टी सूख गया तो ये पत्ते मुरझा जाती है और इस प्लांट की ग्रोथ का प्रॉब्लम होती है। तो आप इसकी मिट्टी में हमेशा मॉइस्ट बनाए रखेगा। तो फ्रेंड्स, इस लॉन्ग मालबेरी को ग्रो करना बहुत ही आसान है और बिल्कुल इस तरह से आप ग्रो करिएगा तो इसके फ्रूट के मज़ा आप ले पाएंगे। और ये बहुत ही अच्छी फ्रूटिंग वाली प्लांट है और इस प्लांट को आप लगाइए और इसकी फ्रूट की मज़ा लीजिए। तो फ्रेंड्स, इसका केयर बस इतना ही। अगर वीडियो आपको अच्छी लगे तो प्लीज़ एक लाइक करिएगा, अपने दोस्तों पे शेयर करिएगा और इस चैनल पर अगर आप नए हो तो जरूर सब्सक्राइब करिए और सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को जगह ऑल नोटिफिकेशन ऑप्शन को प्रेस कर दीजिए ताकि अगला वीडियो आपको नोटिफिकेशन मिले। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।